Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मैं यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। टीचर recruitment गवर्नमेंट स्कूल से नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। क्या क्या सब्जेक्ट है, क्या डिटेल्स है और कहाँ जॉब लोकेशन रहेगी, बाकी की सभी डिटेल हम आगे वीडियो में कवर करते हैं। आगे बढ़ेंगे और पूरी डिटेल हम कवर करेंगे। इसके पहले आपको बता दूं कि Saroj Mishra चैनल करके Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम भी है, जहां पर कई सारी वैकेंसीज मैं अपडेट करती रहती हूँ। ये vacancies teaching, non teaching, government institute, institution, colleges और प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस वगैरह से भी होती हैं। डेली की न्यूज़पेपर कलेक्शन जो मेरी होती है वो मैं अपने Facebook group, Telegram channel, Instagram पर आप सभी के लिए अपडेट कर देती हूँ, मीन्स पोस्ट कर देती हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट आप जाकर मेरे Facebook group, Telegram channel, Instagram को ज्वाइन कर लें। इनकी लिंक आपको मेरे हर यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सारे जो आप एडवर्टीजमेंट देख रहे हैं ये सारी न्यूज़पेपर की मेरी कलेक्शन होती है डेली, जिनको मैं पोस्ट करती रहती हूँ। डेली कम से कम फाइव टू टेन वैकेंसीज में Facebook group पर, टेलीग्राम चैनल पर, इंस्टाग्राम पर। इंस्टाग्राम पर थोड़े कम हो जाते हैं, बट फेसबुक और टेलीग्राम टेलीग्राम पे तो बिल्कुल होते ही हैं। तो लेटेस्ट जॉब अपडेट्स का बेनिफिट लेने के लिए आप ज्वाइन हो जाएं अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया। अगर आप नए सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। अब बात कर लेते हैं कि नोटिफिकेशन guest टीचर की कहाँ से, ये guest टीचर की आई हुई है। हालांकि ये गवर्नमेंट स्कूल है बट ये guest teachers की हैं और इसमें सब्जेक्ट्स हैं कई सारे। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कहाँ से आई हुई है। एक्चुअली जामिया मिलिया इस्लामिया ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, इसके अंतर्गत ही इसके अंतर्गत स्कूल चलाए जा रहे हैं जो कि गवर्नमेंट स्कूल ही कंसिडर किए जाएंगे, क्योंकि जामिया मिलिया इस्लामिया जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। तो यहाँ से नोटिफिकेशन रिलीज की गई है। इसके जो applications on prescribed format is invited from the eligible candidate for the engagement of guest PGT and TGT at Jamia Senior Secondary School as per the details given below. 18 अगस्त को ये नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई है। 10 डेज के अंदर अंदर आपको एप्लीकेशन कर देनी है। तो 18 से 10 प्लस 10 तो 28 अगस्त तक आपकी एप्लीकेशन पहुंच जानी चाहिए। To be notified on date of interview वगैरह भी नहीं दी गई है, तो ये आपको एसएमएस से अगर शॉर्टलिस्ट होते हैं तो एसएमएस से या फिर टेलीफोन से या फिर वेबसाइट पर अपडेट किया जाएगा शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को। सैलरी और payment pay per period basis means per lecture per class basis. Suppose thirty minutes की क्लास होते हैं तो मिनट थर्टी मिनट्स की क्लास या फोर्टी मिनट की क्लास के लिए आपको जितने क्लास आप दिन भर मिलेंगे उसके हिसाब से पेमेंट की जाएगी। वो भी ठीक है, आप साइड में अभी प्रिपेयर कर रहे हैं नवोदय विद्यालय के लिए या केंद्रीय विद्यालय के, तो साइड अर्निंग के लिए ठीक है। तो ये दिल्ली में है जामिया मिलिया इस्लामिया, अगर बात करते हैं तो नई दिल्ली में, new दिल्ली।
जॉब लोकेशन न्यू दिल्ली होगी, बाहर के कैंडिडेट अप्लाई करना चाहें तो कर सकते हैं, बट इसमें एक थोड़ा सा सब्जेक्ट के तो जो रिक्वायरमेंट है एसेंशियल क्वालिफिकेशन वो तो है, बट इसके साथ ability to read and write Urdu, तो जिन कैंडिडेट्स को लिखना और पढ़ना दोनों आता है उर्दू, वही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये एसेंशियल डिजायरेबल में है, एसेंशियल नहीं है ये, बट मोस्टली मुझे लगता है जब शॉर्ट लिस्टिंग होगी तो ये एक पैरामीटर रहेगा कि उर्दू आनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं guest बाहर के कैंडिडेट हैं, अगर बाहर स्टेट से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। guest PGT वन बायोलॉजी के लिए, PGT मैथ्स के लिए वन, PGT कॉमर्स के लिए one post, PGT Islamic studies one post, PGT English one post, PG TGT chemistry one post, TGT Urdu one post, TGT geography one post, TGT history one post, TGT science with biology one post, TGT mathematics one post. तो ये इतने सारे पोस्ट हैं। The application in prescribed format, अब प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट मतलब ये देखिए नीचे एप्लीकेशन फॉर्मेट दी हुई है, इसको डाउनलोड कर लेना है आपको। ड्यूली फिल्ड मीन्स अच्छे से फिल कर लें उसको। In all respect should reach the principal, ये एड्रेस दी हुई है, इस एड्रेस पर along with the set of self attested copies of all marksheet and academic qualification. All marksheet मतलब दसवीं से लेके टेन, टेंथ स्टैंडर्ड से लेके लेटेस्ट जितनी भी आपकी मार्कशीट है और पासिंग सर्टिफिकेट है, उन सब की फोटोकॉपी ले लें। सेल्फ अटेस्ट मतलब खुद से साइन करनी होती है फोटोकॉपीज को, तो उसको सेल्फ अटेस्टेड कहते हैं। वो सारी चीजें अगर एक्सपीरियंस है या जो भी है आपके पास, B.Ed है, जो भी मांगी जा रही है यहाँ पे सीटेट वगैरह, वो आप पढ़ लें। उन सब चीज़ों की आ, को अटैच कर लें। नीचे में फॉर्म दिया हुआ है उसको फिल कर लें, डाउनलोड करके अटैच कर लें। टाइप भी कर सकते हैं, हाथ से भी लिख सकते हैं। अब बाई पोस्ट आपको भेजना है या फिर आप पर्सनली भी जाके ड्रॉप कर सकते हैं या कुरियर कर सकते हैं within ten days from the date of publication of this advertisement. तो ये एडवर्टीजमेंट 18 तारीख को पब्लिश हुई है, तो 28 तारीख तक। ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर लेते हैं। ये रही ऑफिशियल वेबसाइट। एक्चुअली आपको जैसे होम पेज पर आप गए तो होम पेज पर आपको जाना है और वहां से जॉब्स एंड करियर सेक्शन में आप जाएं। जॉब्स एंड करियर सेक्शन में जैसे आप जाते हैं तो तीन चार पांच एडवर्टीजमेंट आपको नजर आएंगे, उसमें ये वाली आपको चेक कर लेनी है advertisement. Application is invited for the engagement of guest PGT and TGT at Jamia Senior Secondary School. ये वाली क्लिक here for details, इसको डाउनलोड कर लेना है, चेक कर लेना। इसी में एप्लीकेशन फॉर्मेट है वो भी आपको देख लेना। जैसे आप या इस एडवर्टीजमेंट तक कैसे पहुंच सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसकी लिंक आपको मेरे यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। इसमें ओपन करने से ये इस तरीके का आपको नजर आ रहा है स्क्रीन, ये स्क्रीन आप देख रहे हैं, इसी पे आपको कहीं पर जॉब्स मिलेगा। हाँ, नीचे बुलेटिन बोर्ड में चले आइए, देखिए लेफ्ट हैंड साइड में जॉब्स टेंडर्स लिखा है, जॉब्स पे एक बार क्लिक कर ले। मैं right hand open in new tab करके आपको दिखाती हूँ।
यहाँ पर देखें, जैसे आप जॉब्स पर क्लिक करते हैं तो ये नीचे में आपको यहाँ नजर आ जाती है 19 अगस्त, 18 अगस्त और 18 अगस्त में यहाँ पर देखें, 18 अगस्त वाली ये देखें, local advertisement application is invited for the engagement of guest PGT and TGT at Jamia senior secondary school. ये वाला आपको क्लिक कर लेना है। एक बार फिर से क्लिक करेंगे तो पेज ओपन हो जाएगी जिसमें फॉर्म के साथ में एडवर्टीजमेंट दी हुई है। इस तरीके से देखें ओपन हो रही है, ये पेज ओपन हो गई और इस पर आपको एडवर्टीजमेंट के साथ में एप्लीकेशन फॉर्मेट मिल जाती है। तो बाहर के स्टेट के कैंडिडेट है, अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें सैलरी की अगर बात करते हैं तो सैलरी मेंशन नहीं की गई है, तो सैलरी अच्छी ही दी जाएगी पे, लेकिन लेक्चर बेसिस पर दी जाएगी, पर लेक्चर के हिसाब से पेमेंट होगी, उसके हिसाब से फिर लमसम मंथ एंड में आपको जो भी बनेगा वो दे दिया जाएगा। तो इसमें बेनिफिट ये रहता है कि जैसे आप साइड प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको सिर्फ लेक्चर लेना है, क्लास डिलीवर करना है और चले आना है, तो आप साइड में कुछ कंपटीशन की तैयारी कर सकते हैं इसमें। No application through email will be entertain, तो ईमेल से अप्लाई नहीं करना, ये खास ख्याल रखना है। पोस्ट में कोई भी पोस्ट, गवर्नमेंट वाले पोस्ट ऑफिस चले जाए, गवर्नमेंट वाले पोस्ट ऑफिस से पोस्ट कर दे, कोई भी पोस्ट होता है, रजिस्टर्ड पोस्ट होता है, सादा साधारण डाक होती है, या अगर आपको लेट से ये मिल रहा है और आप एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो स्पीड पोस्ट कर दें, या फिर हाथ से जाके ड्रॉप कर सकते हैं आसपास से, तो कुरियर से भी भेजी जा सकती है। और एड्रेस यहाँ पे दी हुई है, ये एड्रेस है, ये एड्रेस आपको नोट डाउन कर लेना है। एप्लीकेशन फॉर्मेट नीचे दी हुई है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। टाइप करना चाहते हैं तो टाइप कर सकते हैं, लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। टू पेजेस की है ये। डिक्लेरेशन है, इस पर साइन कर लेना रहेगा आपको। ये सारी चीजें हैं। और इसमें जो क्वालिफिकेशन की डिटेल है, TGT के लिए जैसा नजर आ रहा है कि सीटेट पेपर टू होना होगा। उर्दू नहीं भी आता है, आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर दें। डिजायरेबल में डाला गया है उर्दू को, तो विदाउट उर्दू भी आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर लें। TGT के लिए जैसा नजर आ रहा है कि सीटेट पेपर टू पास होना चाहिए। PGT के लिए तो ऐसी जरूरत नहीं होती है सीटेट की। हाँ, PGT के लिए सीटेट की जरूरत नहीं होती, सिर्फ B.Ed है, मास्टर डिग्री है तो चलेगा।